Hey guys, welcome back to my channel. And title पढ़ के आपको पता चल ही गया होगा कि आज की जो वीडियो है वो meesho footwear haul के ऊपर होने वाली है। यस गाइस, आज जो मैं फुटवेयर लेके आई हूँ वो सभी 200 से 500 की रेंज के बीच में है। बहुत ही चमक धमक वाले कलर्स है, पॉपअप कलर्स हैं जो आजकल बिल्कुल ट्रेंड में है, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आजियो और फ्लिपकार्ट से कॉम्बिनेशन रखा था फुटवेयर का। उसमें सारे फुटवेयर जो है बहुत ही सिंपल से थे जो कि डेली वेयर में हम पहन सकते हैं। अगर आप वर्किंग हो तो वो आपके लिए बेस्ट रहेंगे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैंने आई बटन पर लिंक दे दिया, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो अब बात करें आज की वीडियो की, तो आज की वीडियो जो है वो गर्ल्स स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आजकल सबको वो ब्लैक ब्राउन कलर तो बिल्कुल ही आउट ऑफ फैशन हो गया है। सबको बिल्कुल ट्रेंडी कलर्स पसंद आते हैं, रेड ग्रीन ब्लू, मतलब सैंडल में भी आजकल सारे कलर्स पहनने लग गए हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं ये वीडियो बिल्कुल जेन्युइन ओपिनियन के साथ बना रही हूँ, आपको ऑनेस्ट रिव्यू दिखाऊंगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और आगे भी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो बिना देर करे, बिना ज़्यादा बातें करे, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, जो आज का फर्स्ट फुटवेयर है वो है ये क्यूट सा ग्रीन कलर का footwear. Actually this is fluorescent green, जिसको हम नियॉन ग्रीन भी कहते हैं। तो ये वाला जो फुटवेयर है ये ब्लॉक हील्स के साथ है। अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तीन से चार इंच इसकी हील है। भले इस तरह की ब्लॉक हील्स काफ़ी कंफर्टेबल होती है, आप इजीली इसको पहन के चल सकते हो, चाहे आप कितनी देर भी पहन के रखो, ज़्यादा परेशानी नहीं होती है पैर में। इसकी जो मुझे सबसे अच्छी बात लगी वो है इसकी ये ब्रॉड स्ट्रैप। नॉर्मली हमें या तो शिमरी स्ट्रैप मिलती है या मैट स्ट्रैप मिलती है, लेकिन इसमें ये ग्लॉसी स्ट्रैप और ये शिमरी स्ट्रैप दोनों ही दी हुई है। आपको अगर मैं नज़दीक से दिखाऊं तो आप देख सकते हो कितना अच्छा इसके ऊपर ये शिमर लगा हुआ है। और मैंने इसको ऐसे रब करके भी देखा, ये बिल्कुल भी मेरे हाथ पे नहीं आ रहा है। You can see it. और इसकी, इस स्ट्रैप की वजह से इसकी ग्रिप और फिटिंग भी बहुत अच्छी आई और चलने में भी बहुत ही कंफर्टेबल है ये वाला। अगर आप इसको किसी सिंपल से ड्रेस के साथ भी पहनोगे ना तो भी ये बहुत अच्छी लुक देगा। साइड में मैंने पिक्चर लगा दी, आप देख सकते हो। मैंने तो एक ब्लैक ड्रेस के साथ इसे कैरी किया हुआ है, पर उसके साथ भी ये बहुत अच्छा लग रहा है। तो मोस्टली जो हम meesho से सैंडल मंगाते हैं उसमें यहाँ पर पेस्टिंग की बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत अच्छे से पेस्टिंग नहीं कर रखी होती। पर इस वाले फुटवेयर में मुझे ये वाली चीज़ भी बहुत अच्छी लगी। तो क्वालिटी वाइज मैं इसको टेन ऑन टेन दूंगी, कंफर्ट वाइज भी मैं इसको टेन ऑन टेन दूंगी। तो in my opinion this is a must purchase, you can go for it. तो गाइस, जो मैंने नेक्स्ट हील मंगाई है वो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, आप सब समझ गए होंगे। यस, मैं बात कर रही हूँ ट्रांसपेरेंट हील्स की।
तो वो ही मैंने भी मंगाई है ये ट्रांसपेरेंट Heels. पर मोस्टली जो ट्रांसपेरेंट Heels आती हैं उसमें जो बेस मटेरियल होता है ये भी ब्राउन या टैन कलर का होता है, पर इस, पर इसके साथ ये लाइट पिंक कलर का आया है बेस कलर, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है। और साथ में इसमें एक स्पेशल चीज़ ये भी दी हुई है कि जो ट्रांसपेरेंट स्ट्रैप है उसके साथ ये एक गोल्डन स्ट्रैप अलग से पतली सी गोल्डन स्ट्रैप लगा के दिया है। तो ओवरऑल मिला के ये जो सैंडल है ये बहुत ही अच्छी लुक दे रहा है पैर में। जो इसकी सेकंड क्वालिटी है वो है इसका बेस मटेरियल। इसके ऊपर हल्का सा पैटर्न बना हुआ है जिसकी वजह से इसकी ग्रिप काफ़ी अच्छी है। इसकी जो हील है वो भी कम है, तो आप इसको रेगुलर वेयर में पहन सकते हो अगर आप वर्किंग हो तो ये बहुत ही कंफर्टेबल। मैंने इसे दो तीन घंटे आराम से पहन के देखा, कोई दिक्कत नहीं हुई, ना स्लिप कर रहा है और काफ़ी कंफर्टेबल भी है। ये वाली जो स्ट्रैप है ये भी काफ़ी सॉफ्ट है, पहनने में काफ़ी अच्छी ग्रिप दे रही है। तो ये वाला जो फुटवेयर है इसमें तीन कलर ऑप्शंस और भी है। ऊपर की स्ट्रैप सबकी सेम है, बस ये वाला जो बेस कलर है ये सबका चेंज हो रहा है, पर मुझे सबसे प्रिटी कलर यही लगा, लाइट पिंक कलर, तो मैंने इसलिए यही मंगाया है। अगर मैं बात करूँ इसके प्राइस की तो ये वाला फुटवेयर मैंने मंगाया है टू फिफ्टी रुपीज़ में और I think to fifty के हिसाब से ये meesho ने मुझे बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट भेजा है और इसको मैं बिल्कुल क्वालिटी वाइज टेन ऑन टेन दूंगी, कंफर्ट वाइज भी टेन ऑन टेन। और इस वाले फुटवेयर को मैं ज़रूर रिकमेंड करना चाहूँगी अगर आप लेना चाहते हैं तो। और ये पार्टी वेयर के हिसाब से भी परफेक्ट है और रेगुलर वेयर के हिसाब से भी परफेक्ट है, तो you can go for it. तो गाइस जो मैंने नेक्स्ट फुटवेयर मंगाया है वो है ये लेवेंडर कलर की क्यूट सी Heels. और आज तो इस मेरी नेल पेंट भी इसके साथ अच्छे से मैच हो रही है। एक्चुअली मैंने इस कलर के दो सूट लिए थे तो मैंने सोचा ये वाला कलर भी ट्राई कर लेते हैं। ये वाला कलर आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। ये वाला फुटवेयर आप देख सकते हो मैट फिनिश में है और इसके साथ ये एक सुंदर सी बो दे रखी है जिसकी वजह से इसकी लुक बहुत अच्छी लग रही है। अगर मैं पीछे से दिखाऊं तो ये वाली इसका बेस जो है ना वो बिल्कुल प्लेन है, तो ये मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं लगी। जब मैं चलती हूँ इसको पहन के तो ऐसे ग्रिप नहीं बनती, बार बार पैर स्लिप होता है। दूसरी प्रॉब्लम मुझे इसके साथ ये लगी कि इसका साइज़ भी मैंने पाँच नंबर ही मंगाया था, पर ये बहुत ही छोटा सा आया है और ये इसके पीछे कुछ लिखा भी नहीं हुआ है, पीछे कहीं पे भी इसका साइज़ वगैरह कुछ भी मेंशन नहीं है। meesho के फुटवेयर में हमेशा कुछ ना कुछ गड़बड़ रहती है, वही गड़बड़ इस वाले फुटवेयर के साथ हुई है, तो इसको तो मैं रिटर्न करने वाली हूँ। अदरवाइज़ अगर आप लेना चाहते हैं तो एक नंबर बड़ा मंगाना। और बाकी फुटवेयर बहुत ही क्यूट है देखने में और बहुत लाइट वेट भी है, पर चलने में उतना ज़्यादा कंफर्टेबल मुझे नहीं लगा। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो इस ये वाला मुझे 300 में पड़ा था और इसमें दो कलर ऑप्शंस और भी है। लुक वाइज ये कैसा लग रहा है इसके लिए मैंने पिक्चर लगा दी, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके बाकी के दो कलर ऑप्शंस भी देख सकते हैं, मैंने मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर दिया है, वहाँ से जाके आप इसकी बाकी डिटेल्स भी देख सकते हैं। तो ये है मेरी नेक्स्ट ब्लॉक हील जो कि ब्लैक और पीच कलर के कॉम्बिनेशन में है। हल्का सा इसका शाइनी मटेरियल है पूरा, अगर आप गंदा भी हो जाता है तो आप गीले कपड़े से साफ करोगे पूरा साफ हो जाएगा, चमक जाएगा बिल्कुल अच्छे से।
तो ये वाली हील भी मुझे बहुत कंफर्टेबल लगी, पर इसके साथ जो मुझे इसका ड्रॉबैक लगा वो है ये चलते वक्त टक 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 की आवाज़ करती है। I think सारी ब्लॉक Heels ही करती है, पर ये कुछ ज़्यादा ही कर रही है टक टक की आवाज़। नॉर्मल फर्श पे नहीं करेगी, लेकिन अगर जैसे मार्बल टाइप का फर्श है उस पर बहुत ज़्यादा टक टक की इस पर आवाज़ आ रही है। तो रेस्ट फुटवेयर बहुत कंफर्टेबल है, बहुत अच्छा है, आप इसको चाहे तो ले सकते हो। लेकिन इसमें भी meesho ने मेरे साथ एक ट्रेजेडी की है। ये वाला जो फुटवेयर है ये तीन कलर ऑप्शंस में अवेलेबल था, पूरा ब्लैक कलर, ये जो पीच कलर दे रखा है पूरा फुटवेयर पीच कलर में, पर मुझे ये स्पेशल फुटवेयर बना के दिया है जो हाफ पीच है और हाफ ब्लैक कलर में है। तो अगेन एज I said कि meesho में हमेशा कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है, पर मुझे लग रहा है कि ठीक है ये वाला कलर कॉम्बिनेशन भी ठीक है, थोड़ा डिफरेंट हो गया, पूरा ब्लैक से ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है। तो ये वाला भी मैं रखने वाली हूँ। साइज़ मैंने इसका भी पाँच नंबर ही मंगाया था और Heels जो है इसकी आप देख रहे हो ज़्यादा नहीं है, अराउंड थ्री थ्री इंच के अराउंड इसकी हील है, तो कम इसलिए पहनने में कंफर्टेबल है। तो गाइस मैंने आपको सारी Heels दिखा दी है और हर रोज़ मैं Heels नहीं पहन सकती, तो इसलिए मैंने स्लिप ऑन भी मंगाई है क्योंकि Heels बहुत ज़्यादा मैं कैरी नहीं कर पाती हूँ। तो ये वाली है रेड एंड वाइट स्ट्राइप के साथ क्यूट सी स्लिप ऑन्स, फ्लैट में है ये बिल्कुल। और ये मैंने इस रेड से फ्लावर को देख के ही मंगा ली। वैसे तो ये प्रिंट तो बहुत ही कॉमन सा है, लेकिन मुझे इसके ऊपर ये जो पॉम पॉम सा रेड वेलवेट का फ्लावर लगा हुआ था ये मुझे बहुत ही क्यूट लुक दे रहा था, इसलिए मैंने इसको मंगाया है। ये वाली स्लीपर बहुत कंफर्टेबल है पहनने में और चलने में तो फ्लैट होते हैं, कंफर्टेबल है। और इसके पीछे भी ये डिज़ाइन सा दे रखा है तो स्लिप भी नहीं कर रही है। आ, इसके साथ जो मेन प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि मेरा पैर यहाँ से तो पूरा फिट आ रहा है, लेकिन ये जो आगे की इतनी स्पेस है ये पूरी खाली रह गई है मेरे पैर में। आप मेरे साथ में जो मैंने पिक्चर लगाई है आप उसमें देख भी सकते हो, मेरे को पीछे से पूरी फिटिंग आ रही है। पाँच नंबर का ये सैंडल है, मुझे बाकी सारे फुटवेयर पाँच नंबर में फिट आ रहे हैं, पर इस वाले में क्या प्रॉब्लम हो रही है कि आगे से ये पूरा पैर का आगे का ये पोर्शन पूरा खाली जा रहा है, जिसकी वजह से थोड़ी ऑड लुक दे रहा है। मैं कंफ्यूज हो गई उसको रखूं या रिटर्न करूं। अगर आपके पैर की उंगलियां थोड़ी लंबी है तो ये यहाँ तक ठीक कवर करेगा, लेकिन मेरा पैर, मेरी पैर की उंगलियां थोड़ी छोटी हैं तो वो यहीं से रह जाता है, तो थोड़ा देखने में अच्छा सा नहीं लग रहा। अदरवाइज ये स्लिप ऑन बहुत अच्छी दिख रही है पैरों पे, आपको पिक्चर देख के आइडिया भी हो जाएगा। इसमें भी दो तीन कलर ऑप्शंस है और दो सौ रुपये में ठीक है, प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो क्वालिटी वगैरह सब कुछ बहुत ही अच्छा है इसका। तो इसका मैं भी डिसाइड करूंगी क्या करना है, रखना है या रिटर्न करना है।
तो गाइज़ मैंने आपको अपनी सारी फुटवेयर दिखा दी है। एक वीडियो मैंने आपको पहले ही बना के दी थी जिसमें मैंने सारे कैजुअल वेयर के फुटवेयर दिखाए थे। गाइज़ अगर आप भी मेरी तरह वर्किंग हो और आपको भी अपने पैरों का कंफर्ट देखना होता है तो आप वो वाली वीडियो जाके देखना, उसमें मैंने सारे फुटवेयर ऐसे ही इंक्लूड किए हैं और वो सारे ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। जो आज वाले फुटवेयर है इसमें से मैं दो पेयर पहले टेस्ट कर चुकी हूँ, तो उसी के हिसाब से मैंने आपको बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आगे भी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बने रहना, बेल आइकन ऑन कर लेना, मेरी वीडियो आती है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Till then bye bye, take care.